सपने में शारिरिक संबंध बनाना शुब है या अशुब क्या संकेत देता है। तो कुछ लाबकारी होते हैं, तो कुछ सपने सुख से संबंधित होते हैं, कुछ सपने किसी को बताने लायक नहीं होता है। ऐसा ही एक सपना यदी किसी को शारिरिक संबंध बनाने का आता है, यानि की व्यक्ति रात को सपने में शारिरिक संबंध बनाते हुए दिखता है, तो उसका अर्थ क्या होता है? आपके मन में यह सवाल आ रहा होगा इस प्रकार से मन में सवाल आना जरूरी है पर उसका जवाब भी सुनना बहुत जरूरी होता है हर एक सवाल का जवाब आपको मिलेगा बने रहे वीडियो के अंत तक मित्र हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृप्या हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों को शेर जरूर कीजिएगा वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कीजिएगा अच्छी खबर यह है कि यह कोई असंभव काम नहीं है बलकि सपने में दिखाई देने वाले संकेतकों के जवाब के माध्यम से इसके विचार को अच्छी तरह से पहचाना जा सकता है सपने में शारिरिक संबंध बनाते हुए देखने का हर्थ शुब तथा अशुब दोनों ही हो सकता है क्योंकि यह इस बात के उपर निर्भर करता है कि आपने सपने में शारिरिक संबंध बनाते हुए किसको और किसके साथ देखा है या फिर स्वयन को देखा है तो किसके साथ देखा है इस बात के उपर सांकेतिक रूप प्रदान होते हैं मनुष्य द्वारा देखने वाले सभी सपनों का अर्थ हमारे धर्म शास्त्रों में दिया गया है। इसलिए यदि कोई व्यक्ति इस तरह का सपना देखता है और उसे पता नहीं है कि सपने का अर्थ क्या है। इसमें का महत्व क्या है, इस सपने से जीवन में कौन सा समय आने को दर्शाते हैं और यह की सपने में संभोग देखने के अलग-अलग अर्थ होते हैं जो सपने देखने वाले के व्यक्तित्व और व्यक्तिगत परिस्थितियों पर निरभर करते हैं संपूर्ण प्रित्वी पर मनुष्य ही एक मात्र ऐसा प्राणी है, जो अपने सुख के लिए शारिरिक संबंध बनाता है। जबकि प्रित्वी पर मौजूद लाखों और करोडों जीव जंतु और प्राणी केवल प्रजन और संतान प्राप्ति के लिए शारिरिक संबंध बनाते हैं। इसलिए मनुष्य अपने सुख के लिए दूसरे लोगों के साथ भी शारिरिक संबंध बनाते हैं, जिसे वे पसंद करते हैं या उसकी तरफ आकर्शित होते हैं। संभोग एक संवेदनशील विशय है और रोजमर्रा की जिन्दगी में इसे नजरंदाच करना असंभव है। लेकिन कई बार यह विशय हमारे सपनों में भी आता है। प्रेमिका के साथ शारिरिक संबंध बनाते होते हैं। किसी अंजान व्यक्ती के साथ, किसी रिष्टेदार के साथ, पती-पत्नी के साथ शारिरिक संबंध बनाते होते हैं। लेकिन इन सभी का अलग-अलग मतलब होता है। इस बात के उपर निर्भर करता है कि आपने सपन प्रेमिका के साथ शारिरिक संबंध बनाते हुए देखा है। परंतु यदि कोई लड़की इस तरह का सपना देखती हैं तो यह उनके लिए अशुब संकेत हो सकता है। इसलिए अपने पती से संतुष्ट होने की चाह में उसे यह सपना दिखाई दे रहा है। आमतौर पर ऐसा ही होता है। इसलिए महिला को अपने पती के साथ समय व्यतीत करना चाहिए, उससे बात करनी चाहिए और अपनी संतुष्टी के बारे में भी खुल कर बताना चाहिए। धर्म शास्त्र कहते हैं कि ऐसी महिलाओं को पती का साथ मिलना जरूरी है, नहीं तो घर में नकारात्मकता प्रवेश कर सकती है। एकल महिलाओं के लिए सपने में संभोग के बारे में सपने की व्याख्या। और आने वाले दिन उसके लिए बहुत खुशी और खुशी लेकर आएंगे। नए दोस्त बनाना सपने में किसी प्रसिध व्यक्ति के साथ संभोग करने का सपना अविवाहित महिला की नए दोस्त बनाने और नए लोगों से मिलने की इच्छा को व्यक्त करता है। और यह सपना उसके कई सामाजिक संबंधों को इंगित करता है। एक विलासी जीवन एकल महिलाओं के लिए संभोग का सपना उस उच्छ जीवन और विलासिता से संबंधित हो सकता है जिसे आप भविश्य में जीते रहेंगे और खुशी से सम्मान और विलासिता के साथ रहेंगे। जीने की आजादी का अनुभव अविवाहित महिला को सपने में संभोग देखना उसकी इच्छा को जीने और अपने दम पर निर्णय लेने की आजादी का अनुभव करने और अपने जीवन की व्यक्तिगत आजादी और आत्म प्रबंधन का आनंद लेने की इच्छा को दर्शाता है। अपने लक्षेओं को प्राप्त करना अकेली महिला के लिए संभोग का सपना जीवन में उसके लक्षेओं और आकांक्षाओं को प्राप्त करने सफलता, स्थिर्ता और मनोवैज्यानिक संतुष्टी प्राप्त करने का संकेत देता है। और दूसरों के साथ संचार का संकेत देता है। एक विवाहित महिला का एक युवा लड़के के साथ संभोग करने का सपना उसके गर्भधारन या नए मात्रित्व के डर को व्यक्त करता है। सपने में पशुओं को संबंध बनाते हुए देखना। धर्म शास्त्र कहते हैं कि यदि किसी को सपने में पशुशारिरिक संबंध बनाते हुए दिखाई देते हैं तो यह उनके लिए अत्यंत शुग संकेत हैं। इससे उन्हें घर परिवार में सुक्सम रिद्धी देखने को मिलेगी, धन की प्राप्ती होगी तथा व्यापार में व्रिद्धी होगी। धर्म शास्त्रों का कहना है कि पशुओं को धन कहा जाता है। सपने में पराइस्त्री के साथ संबंध बनाना। यदि आपने पराइस्त्री के साथ संबंध बनाते हुए सपना देखा है, तो यहाँ आपके लिए घातक साबित हो सकता है। धर्म शास्त्र कहते हैं कि पतनी घर की लक्षमी का रुप होती है। इसलिए आप अपने घर की लक्षमी के अलावा किसी और को इस अवस्था में अपने साथ सपने में देखा है, तो यहाँ आपके लिए हानिकारक हो सकता है। आपको जीवन में आर्थिक कमजोरी जेलनी पड़ सकती है, धन की कमी आ सकती है, व्यापार में नुकसान हो सकता है। सपने में पती के साथ शारिरिक संबंध बनाने का अर्थ शुब होता है, लेकिन उन्हें कुछ परेशानिया भी उत्पन्न होती हुई देख सकती हैं। मारेरिक संबंध बनाना लड़का लड़कियों के लिए शुब संकेत हैं, जबकि शादी शुदा लोगों के लिए अशुब संकेत है, इससे उनके वैवाहिक जीवन पर असर पड़ सकता है।